अपने एक्जिनोस के 9820 वाले फ्लैक्शिप प्रोसेसर को जो वो अनौस कर दिया है जो एक्जिनोस के 9810 का सक्सेसर बनके आ चुका है और आप लोगों को 2019 के अंदर सैमसंग के अपकमिक फ्लैक्शिप स्मार्टपून इनके अंदर एक्जिनोस का 9820 वाला प्रोसेसर देखने को मिलेगा मैं आप लोगो यहाँ पर इस वीडियो में एक्जिनोस के 9820 और एक्जिनोस 9810 का कंपैरिशन दोगा और दोनों में से क्या खास इंप्रूमेंट सैमसंग का एक्जिनोस 9820 न लाया है कंपैर तो 9810 का वो मैं आप लोगो इस वीडियो में जो बताऊंगा तो जाड़े इंवेस्टी करते और शुरुआत करते इन दोनों की कंपैरिशन से अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लिजिए और साथ में ये बेल आइकन भी दबा दीजिए ताकि आपको मेरे लेटेस वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से मिल जाए तो यहाँ पर सबसे पहले शुरुआत करते हैं इन दोनों के CPU परफॉर्मेंस से और यहाँ पर जो एक जिनूस का 9820 है यह आप लोगो एक ओक्टागोर का प्रोसेसर मिलता है और इसके अंदर इ इंप्रूवड है यह आपको 4th generation वाले जो वो मिलते है बाकी के 2 आपको यहाँ पर cortex A75 वाले मिलते है और बाकी के 4 आप लोगो remaining cortex A55 के मिलते है लेकिन वहाँ पर Exynos 9810 में आप लोगो 4 custom course जैसे कि मिन आपको बता है थर्ड जनेरेशन वाले मिलते है और remaining 4 आपको cortex A55 का मिल यह आप लोगो 10% less power consume करके देंगा compare to 9810 के तो हाँ थोड़ा सा और power efficient आपको 9820 जो देखने को मिलता है रही बात यहाँ पर 9820 के अंदर आप आपको इस बार dedicated NPU का support मिलता है नतब neural processing unit यह आपको dedicated AI का support देगा जो कि साथ गोना better perform करेगा compare to 9810 के जबकि उसमें ऐसा कोई integrated NPU क आपको support नहीं मिलता था अब यह यहाँ पर जो भी AI जो performance होगी यह बहुत improved होगी बहुत ही fast होगी क्योंकि यह dedicatedly आपको perform करके देगा वैसे ही जैसे Huawei के Mate 20 series मा भी आपको recently देखने को मिली थी कि इनके 980 वाले processor के अंदर तो NPU का अभी आपको 9820 के अंदर dedicated support Samsung इस पार जो आप लोगो 9820 के अंदर latest Malii का G76 वाला MP12 वाला GPU मिलता है और वहाँ पे आप लोगो 9810 के अंदर Malii का G72 MP14 वाला GPU मिलता था तो GPU यहाँ पर इसका इस बार काफी powerful है और आप लोगो बहुत ही अच्छा performance देगा gaming के अंदर अगर आप इसको पुराने वाले 9810 से compare करते तो का जो वो storage का support मिल रहा है और 2.1 का भी support मिलेगा लेकिन 9810 के अंदर आप लोगो सिर्फ UFS 2.1 का support मिलता था आपको 3.0 का support नहीं मिलेगा मतलब आपको जो phone होगा application open करेंगे आपका read और write का time इस बार बहुत ही fast होगा UFS 3.0 से compare to 2.1 के RAM की में आप बात करता हो तो आप PDDR 4X वाले RAM का support मिलता है यहाँ पर रही बात दोनों की connectivity की network की तो modem की अगर में बात करता हो तो 9820 के अंदर अब आपको लोगो improved LTE CAT 20 वाला version मिलता है अगर आप उसको 9810 से compare करते तो वहाँ पे आप लोगो LTE CAT 18 वाला version मिलता था LTE CAT 20 में आपको 9820 के अंदर 2GB S तकी जो वह download speed मिलेगी जी हाँ 9810 में आप लोगो 1.2GB S योवो download speed मिल रहे थी यहाँ पर आप लोगो upload speed की बात कर रहें तो आप लोगो 9820 के अंदर 316 MB S की upload speed मिल रहे है जबकि आप लोगो 9810 में 200 MB S की जो वो upload speed मिल रहे है मतलब network की connectivity की अं लेकिन अगर आप 9820 का अगर कैमरा देखते तो यह improved कैमरा है इसमें आप लोग को advanced ISP का सपोर्ट मिलता है जहां पर आप लोग को up to 5 camera sensors का support इस बार इसमें जो वो देखने को मिलेगा मतलब camera की quality काफी improved है काफी enhanced है अगर आप उसको 9810 से compare करते है तो camera की department में भी 9820 आप लोग को way better देखने को मिलता है compared to 9810 के यहाँ पर video recording की बात करते है तो आप लोग को 9820 के अंदर इस बार 8K video recording का support मिलता है 30 fps के उपर और 4K आपको 150 fps पर जो वो देखने को मिल जाता है 9810 के अंदर आप लोग को सिर्फ 4K का video support मिलता है वहाँ पर obviously 8K नहीं मिलेगा और 4K भी आप लोग को 120 fps पर जो वो देखने को मिल जाता है और यहाँ पर अगर मैं display quality की बात करता हूँ तो display का support आप लोग को दोनों में same मिलता है आप लोग को 25-30% performance अच्छी देखने को मिलेगी compared to 9810 के और AI तो आप लोग को साथ गुना better मिलेगा क्योंकि AI का आपको dedicated support इस बार मिलता है जबकि 9810 में आप लोग को नहीं मिलता था 9810 के लेकिन अभी यहाँ पे कीरिन का 980 भी मौझूत है जो कि 7Nm के उपर है और एपल का भी 812 है और अभी 8150 Snapdragon का आएगा वो भी 7Nm पे मिलेगा तो इन सबसे भी में compare करके देख लेंगे कि इन में से कितना better यह Exynos का 9820 परफॉर्म करता है इतना ही है दोस्तों इस वीडियो के अंदर अगर आपको यह वीडियो पसना तो ज़रू से वीडियो को लाइक करना मैं ऐसी comparison वीडियो में प्रोसेसर के लाता रहूंगा और आप लोगो ऐसे ही अबडिनेट करता रहूंगा मिलते हैं आप से लिए होगे आप करता रहूंगा तिल जके वीडियो मीजियो केसे ख दो जके स्मालिए